ख sesem वेलकम बेक स्टुडेंट फिर से एक बहस आगता है आप सभी को मरा रीकुब च्लास में तो आज हम पड़ेंगे कोमपेरीजन ओब थ्रीडीजित नांबर ठीक है दो थ्री डिजित नांबर को हम दोर थ्रीजित नांबर का हम क्या करेंगे existem heavens जानने के लिए कौन सा छोटा है और कौन सा बड़ा है तो शुरू करते हैं which number is greater एभॉंग 745 and 354 तो यहां पर पूछ रहा है 745 and 354 में बड़ा कौन है greater greater माने greater का मतलब क्या है बड़ा तो कौन बड़ा है बोल रहा है तो देखते हैं वाइल काउंटिंग फ्रों 100 तू 999 354 काम yearly and 745 काम लेटर तो अगर हम काउंट करेंगे 100 से 999 तक ठीक है तो अगर हम काउंट कर रहे हैं काउंट कर रहे हैं गिन रहे है तो पहले को आ रहा है पहले 354 पहले आ जा रहा है और 745 जो है और बाद में आ रहा है तो इसमें क्या पता चल रहा है जो पहले आएगा ओ छोटा है और जो बाद में आएगा ओ बड़ा है यह डिजिट के क्रम अनिक सारे ठीक एक्रमिक संग डिजिट के अनिसारे तो यहां पर हम देख सकते हैं 745 is greater than 354 तो यहां पर देखो 745 greater than का सिमबल डाला गया है 354 लिखा गया ठीक है यह है गडर देंका सिमबल ठीक है उसी तरह 354 is less than 745 तो यह है हमारा smaller than का symbol less than का symbol ठीक है तो 345 में लिख सकता हूं less than 745 clear ठीक है अब देखो दा नमबर कॉमिंग लेटर वाइल कॉमिंग इस गेटर तो देखो यहां पर क्या सिखने के लिए मिलता है हमको अगर जो लेटर लेटर आता है लेट में आता है कॉमिंग लेटर क्या मतलब क्या जो बाद लेट में आता है तो ओ हो जाएगा गेटर वाइल काउंटिंग काउंटिंग में अगर हम काउंट कर रहे हैं दो डिजिट कांपर करके काउंट कर रहे है तो जो डिजिट काउंटिंग में लेटर आएगा हम काउंट कर रहे हैं और बाद में आ रहा है पहले डिजी चेतो वह हो जाएगा गेटर और अधर नंबर कमिंग येरलियर हॉइल काउटिग इस प्राइब चौन करने से पहले आ रहा है काउट करने में जो डिजीच गक्वण कर रहें में और काउंट करने में जो पेले आ रहा है वह है स्मॉल ठीक है तो उसी तरह देखो comparing number using the value of digit in different places तो देखो यहां पर हम क्या करेंगे comparing number को compare करेंगे with different places ठीक है तो शुरू करते हैं HTO लिखा गया है HTO का मतलब क्या है 100 प्लेस 10 प्लेस और 1 प्लेस तो देखो का 745 और 354 को नहीं compare करेंगे त्छ है तो 745 में 100 प्लेस में हैआ मारा 7 और 10 प्लेस में है 4 और वांस प्लेस में है 5 उसी तरह 354 में हमारा 100 प्लेस में है 3 10답 में फाइफंस almond में हैं फोर तो अब क्या करेंगे कॉंपेर करेंगे फंडर फ्लेस में हॉंड हॉंड प्लेस को निन एक्पर कॉंपेर की जया हुआ है तो आप दीज वह तो टू थृडिजिट नामबर ता वान हैव वीच फिटर गेटर इजिन इंदा हांड़ध प्लेस इस गैट तो से मेन और थ्री में से मेट बड़ा हो गया तो शेवन हंद फूर्ट फवे जो होल टॉटाल हो है वह सबसे बड़ा हो गया 354 से बड़ा हो गया तो 745फ गेटर धन फ्रीट फॉर हम देख सकते ठीक है और 354 लेस्थ दन 749 बिले सकते अवे देखते हैं नेक्स्ट तीक है नेस्ट डिजिट को कंपेर कें नेक्स ठीज़ को कंपेर केदेंगे 675 गेटर देन 619 हो गाय कि नहीं देखते ठीक है तो होंडेड 675 होंडेड प्लेस में जिक्स एन सेवेन और वान प्लेस में फाइब उसी तरह 619 में हंगे 100 क्रेस में सिक्स वां टेन प्लेस में 1 ओन प्लेस में नाइज को तो देखो पहले अगरallas 100 को योड़ा çो करेंगे तो नों को कंप्ले करेंगे तो यहां पर भी 6 यहां पर देखो हम उसको निकाल लेंगे 7 और 1 7 और 1 में जो बड़ा कोने 7 तो 7 बड़ा हो गया उसका मतलब क्या हो गया 675 जो नंबर है वो बड़ा हो गया 619 से ठीक है तो हम लिख सकते 675 गेटर देन 619 और 619 लेस देन 675 तो क्या है यहां पर 100 प्रेस को अगर से एक्वाल हो गया तो हम 10 प्लेज को कंपर करके छोटा बड़ा निकाल लिए ठीक है उसी तरह आप दो 3D और 3D को कंपर करके छोटा बड़ा निकालेंगे ठीक है ग्रेटर देन स्मूलर देन निकालेंगे ठीक है तो यहां पर दो त्रीडिज नंबर है 562 और 568 है तो 2062 मैं 100 Сमय और 568 मैं 100 से तो यह क्या हो गया ईक्वाल हो गया या पर भी करिंड वाल फ्राइबि तो यह। 10 प्रेसमें दख ते 5 सब्सक्रांट में तू हागे ट्याट गया यहां पर कौन हो क्या एड भाड हो गया तो एड़ा मतला इसका मतला 568 जो हो जो डिजिट ते ओ बड़ा हुगिया तो यहां इसको क्या या तो या कि बाल ठिज निगाल यह ठिक है अले देखते निक्स ट तो आभी देखो फर्मयान लिकर के आएगा, compare the digit in the hundred place, the number with the getter digit in the hundred place is getter, तो step one में हम क्या सेखे, hundred place को compare करके, जो भी digit hundred place में बड़ा होगा, तो whole digit जो क्या हो गया, वो बड़ा हो गया, दूसर डिजित, ठीके, अब step two में क्या सेखे हां, when the digit in the hundred place are equal, अगर hundred place का digit equal हो गया, the number with the getter digit in the ten place is getter, तो hundred place का number अगर equal हो गया, तो हम ten place को compare करके, जो भी बड़ा digit है ten place में, तो whole digit क्या हो जाता था, बड़ा होग के, हम बड़ा और छोटा निकल पाते थे, ठीक है, उसी तरह step three में क्या से के हां, when the digit in the hundred place are equal, and the digit in the ten place are also equal, then the number with the getter digit in the one place is getter, तो step three में क्या से के हां, hundred place का अगर equal हो गया, दो digit compare कर रहे है, अगर दो digit में hundred place में same same है, equal हो गया, तो उसके बाद ten place को compare करेंगे, तो ten place में भी अगर equal हो गया, दो digit, तो कोई दिकत नहीं, one place को हम compare करेंगे, अगर one place में जो भी digit बड़ा हो जाएगा, दूसरे digit से, तो वही digit हमको क्या हो जाएगा, total whole or getter digit हो जाएगा, हम इसे सिखेते, ठीक है, अभी दखो equal number क्या है, equal number का मतलब क्या है, equal का मतलब same digit होगा, सभी में, 378 equal, 378, 812 equal, 812, two, three digit number are equal, if both the number have equal digit are the hundred, ten and once place, अगर once hundred place में, ten place में, और once place में, अगर same digit है, तो वह उसको हम क्या बोलेंगे, equal digit बोलेंगे, अभी दखते कुछ लिखा गया है, 430 greater than 287, because, why, because 4 greater than 200 place को यहाँ पर compare क्या गया, 4 बड़ा हो गया, 2 से, उसलिए 432, 33, अभी देखो, 590 smaller than 827 बोल रहा है, ठीक है, तो 827 यहाँ पर बड़ा है, और 519 छोटा है बोला है, why, compare के रहेंगे, compare 100 place, 519 में 100 place में 5 है, और 827 में 100 place में 8 है, तो 85 से बड़ा है, तो obviously 827, 590 से बड़ा हो गया, ठीक है, अभी देखो उसी तरह देखो, तो 763 smaller than 787 बोल रहा है, ठीक है, तो आभी देखो, यह 100 place में, 763 में 100 place में 7 है, और 787 में 100 place में भी 7 है, तो यह equal हो क्या, तो हम नई चूज कर सकते, से कौन बड़ा कौन छोटा, तो आभी 10th place से compare करेंगे, 673 में 10 place में 6 है, 787 में 10 place में 8 है, तो 6 और 8 में 8 बड़ा है, तो obviously 787, 666 से बड़ा हो गया, ठीक है, उसी तरह देखो, 615 equal to 615 बोल रहा है, तो 615 equal to 650 का मतलब क्या है, आगी देखो, तो 100 place में भी same digit है, इसका 100 place में भी same digit है, 10 place में 10, one place में भी same digit है, तो यह हमारा क्या हो गया, equal digit है, तो इसको हम इसी तरह हम क्या करेंगे, greater than, smaller than और equal to निकाल सकते हैं, अभी देखते हैं next, देखो, यहां पर लिखा गया, feeling by, greater than का symbol है यह, और यह smaller than का, और equal to का symbol, ठीक है, तो देखते हैं, क्या करेंगे, 625 और 801 में, बड़ा कोन है, यह छोटा कोन है, देखते हैं, ठीक है, अगर देखो, पहले बड़ा रहेगा, तो, greater than का symbol आएगा, अगर second भी बड़ा होगा, तो, और second में बड़ा होगा, और पहले छोटा होगा, तो smaller than का symbol आएगा, और equal to, दोनों डिज रहेगा, सेम है, तो equal to का symbol आएगा, यह तो पता है, ठीक है, तो केसे होगा, और केसे हम place value को count करके, place value को compare करके, हम केसे छोटा बड़ा लिंका है लेंगे, आप देखते हैं, तो देखो, 625 और 801 में, 625 में 100 प्रेस में 6 है, और 801 में 100 प्रेस में 8 है, तो यह तो पता चल गया, हमको कौन बड़ा है, 6 और 8 में, 8 बड़ा है, तो obviously 801 बड़ा है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, smaller than का सिम्बल लगेगा, ठीक है, उची तरह देखो next, नीचे, 917 और 801, तो 809 में, अब देखो, 917 में 100 प्रेस में 9 है, 809 में 100 प्रेस में 8 है, तो 9 और 8 में बड़ा कौन है, 9 बड़ा है, तो obviously 970, 809 से बड़ा है, तो यहाँ पर गटे दिन का सिम्बल लगेगा, ठीक है, अब देखो, यह वाला एक बता जेता हूं, 872 और 822, ठीक है, 872 में 100 प्रेस में 8 है, और 822 में 100 प्रेस में 8 है, तो यहाँ पर क्या हो गया, दोनों equal हो गया, क्या हो गया, until play में same same value है, same same digit है, तो हम इसको compare नहीं कर सकते हैं, क्या कौन सा घृस प्रेस को तेखेंगे compare करेंगे, 802 में 10 प्रेस में 7 है, 822 में 10 प्रेस में 2 है, तो 7 और 2 में बड़ा कौन है, seven बड़ा है, तो obviously 1872 बड़ा हो जाएगा, से यहां पर क्या जाएगा गटर जिन का सिंबल लागेगा ठीक है देखो यह लास्ट में लिखा गया एक 894 809 ए स्री 694 और 694 लिखा गया तो यहां पर 694 जिक्सेंट से एक्वाल है तो यह सबसे बड़ा जो है तो सबसे बड़ा है तो इसे तरह इसको कंपर करना अब देखो क्या बोल रहा है यहां पर और एक बता देता हूं 300 800 900 389 और 893 तो इसको क्या करना है 100 से काउंट करना काउंट करने में जो भी लास्ट में आएगा जो जिसका काउंट लास्ट में खतम होगा ओ है बड़ा सबसे ठीक है अब क्या बोला है टिक दा 35 253 और 532 सबसे छोटा कोने सबसे छोटा मतलब क्या है जो पहले आएगा काउंटिंग में जो पहले आता है उसको बद से सबसे छोटा स्मॉलेस्ट ठीक है तो इन में से सबसे छोटा होगा है 235 क्योंकि 235 काउंटिंग में पहले आता है तिक है उत्रहे नेख्ट नीचे 175 लिखा गया है 157 लिखा गया है और 775 लिखा गया तो यह अबर क्या करना है काउंट करना है यह उव्पेसली तुमको पता चल गया होगा कि कौन सबसे smallest yes 75 है सबसे smallest ठीक है तो 75 को टिक करना ठीक है अब देखा 500 है 200 800-600 तो यहां पर काउंट करना है 100 से लेके जो भी पेले आएगा काउंटी में वह हो जाएगा सबसे छोटा तो 200 है सबसे smallest तो 200 को टिक करना ठीक है अभी देखें नेक्स तो अभी क्या लिखा एक देखो ascending order ठीक है एरेंज दे नमबर इंद असेंडिंग अडर असेंडिंग का मतलब पेले हमको समझ रहा है उसके बाद ascending में लिखना है ठीक है ascending का मतलब पेले समझ लो ascending का मतलब है से छोटा से बड़ा तो कांटिंग में जो पेले आएगा और है हमारा सबसे छोटा उसके बाद जो लास्ट में आएगा है सबसे बड़ा तो उसी तरह इसको क्या करना यूज करके एक यूज करके लिखना है तो सुरह करते हैं 671 5189 711 में में इसको क्या करना है अशेंडिंग और में इसको क्षेंच करना है तो पहले पहले कोन आए उसको मुझको देखना फास्त्थ मुझे क्या दिखना है पहले कांटिंग में कोन आएगा 671 आएगा के या 589 आएगा या 711 आएगा तो पहले आएगा मेरा 589 तो मैं पहले लिखोंगा 589 आपर ठीक है उस्तरह नेक्स्ट नेक्स्ट कोन आएगा उसके बाद कोन आएगा 671 आएगा 70 711 आएगा तो अब यसली आएगा हमारा 671 तो सेकेंड में आएगा 671 उसके बार ल मैं रेंज करूंगा तो होगा 589 671 711 तो इन में से क्या होगा जो पेले आएगा कौन आएगा पेले 587 आएगा सबसे चोटा उसके बाद कोन आएगा 709 ठीक है काउंटिंग ने उसके बाद कोन आएगा 803 तो मेरा जासिंदिंग अड़र होगा 587 709 803 अभी देखते नेक्स्ट नेक्स्ट में क्या लिखा गया 816 686 726 तो पेले कंपेर करूंगा पेला डीज को तो यहां सबसे चोटा कौन है 606 तो यहां पूर आ जाएगा शिक्सट अंड़र एटीशिक्स हो जाएगा पेले ठीक है उसके बाद कोने 7 तो 726 तो जाएगा सेकेंड नमबर ठीक है उसके वह लास्ट में कोन आगा 808 तो 816 हो जाएगा लास्ट नमबर ठीक है तो मरा आ गया 686 726 पर 816 तीक है अभी देखो यह तो त्री डिजिस्ट त हो तो तरस दीक है था भी फोट्ट्टो करेंगे न्युक्त तो देखो यहाँ पर देखो एटंडेम नाइंटीं लिखा गया 859 लिखंग्या इत बीकर उर्टो इसको कंपर करेंगे तो रहे आगर सब खोंपर करूंगा तो स्हने सब कुछ 888 टो इसको में कमपर नहीं कर सकता थिक है उसके बाद tempeY defy में अगरchutz करूंगा तो 819 अगर करूंगा- तो 825 हो गया सेकेंड नमबर तो उसके बाद कोन आएगा एट अंड फाइव हे तो त्री नमर फाइव हे तो 859 आगया हमारा थार्ड नमबर ठीके तो उसी तरह 8998 हो जाएगा लास्ट नमबर ठीके तो यह हो गया हमारा संदी गडर में आगर एंज करूंगा तो पहलो होगा एट नाइंटी नाइंटी फाइट हंड फ्यूटी नाइन उसके बाद एट ने नाइंटी आइट आएगा ठीक है अभी देखते हैं फाइब ठो ठीक है उसी तरह कंपेर करना हंड़ेड पेस में 940 में 100 प्रेस में नाइन प्रेसिटि तब और एंड़ शिस्ट को पहले लिखोंगा उसके बार हंडेल पैस में को अप्रक्राइब करीं तो सिक्संडर पॉर्टी तो शिक्संडर फोटी सेगेड में आ जाएगा उसके बाद सेबसेशन सेवन है तो 750 हो जाएगा हमरा थार प्लेस में और एट एढ़ं пять है तो नाइन होंड़ोंड र५ 14 5 नमर में थीकए तो इसको मैं लिखोंगा एरेंज करूंगा तो इसे हो आज़िते लीक्सर तो अभी क्या करेंगे डिसेंडिंग खरेंगे ठीकिंग का मतलब क्ली क्या पहले समझेंग का मतलब है बड़ा से चोता लिए फिक ए अशेंडिंग या मतलब क्या था चोता से बड़ा लिखना उसी तरह से हम वर्रिंदा चो और बोल रहा है ठीक है तो को लखेंगे तो 673 591 713 में सबसे बड़ा कौन है पहले 100 प्रेस को मैं कंपेर करूंगा अंडर प्रेस में 673 में 100 प्रेस में 6 तो सबसे बड़ा कौन हो गया मेरा सेफें तो अब्यसली 733 13 बड़ा हो गया तो मैं पहले लिखूंगा सेवन थार्टे उसके बास सेकेंड डिज जो आएगा कौन है सिक्स तो इसका मतलब 673 673 मेरा क्या हो गया सेकेंड डिजी तो यहां पर लिखूंगा ठीक है उसी तरह था यह उन्डेट नाइन ट्यूण हो गया मेरा थार्डेज तो आभी देखते हैं नेक्स क्या लिकाए गया देखो 674 714 808 बोल रहा है तो सबसे बड़ा कौन होगा 100 प्रेस को में कंपेर करूंगा 670 प्रेस में 100 प्रेस में 6 से बाहर निका लूंगा 6 को लिखूंगा उसके बा 808 को बाहर निकल के लिखूंगा एट ठीक है कंपेर करके एट लिखूंगा तो अब मेरा जो आगया आंसार देखो 678 आगया तो 678 में सबसे बड़ा कौन है एट बड़ा है तो एट अब्यसली उसका डिज कौन सा है 808 एट हो जाएगा सबसे बड़ा ठीक है उसकी तरह ने हो जाएगा सेकंड डिजिट ठीक है तो उसके अबात थार्ड में दिखा रहा है सिक्स तो 674 हो जाएगा हमारे क्या थार्ड इजिट तो मेरा जो डिसेंडिग अडर होगा 808 714 और 674 तो आभी देखो यह त्री डिजिट बाला था आभी फोर्ट फोर्ट डिजिट बाला कर 749 839 में बता चुका हूँ कि क्या केरेंगा घृगा में जो जो डिसेंड उसको बबहर निकल के लिखेंगे 930 मीं हंड़ड परैस में 9 तो 9 निकल के लिखोंग उसके बाद 643 में 100 प्रिजिट में 6欸 तो 6 को बहर निकल कि लिखंगा उसे तरह देखो 700 40 9 fal i7 this उसे तरह लेको निकल के लिखंग ओसे तो देखो यहां पर मेरा डिजिट कौन सा फ्रमोंत हो रहा है nine six seven eight फोन मेंट हो रहा है ठीक है सबसे बड़ा कौन होगा938 नाइन तो 938 बड़ा होका सबसे ठीक है उसके पात कॉमसा डिजी फोर्मेंट हुरा है तो भॉल इड का जो डीजित है कॉन सा एत हुसा यहको कि दिखा रहा है सेबेन का जो डिजिस कॉनसा है 749 तो 749 हो जाएगा थाड़ीज़ दिखा रहा है फूर्त प्लेस में कॉन है शिक स्टोथ लोडिसरी हो जाएगा हमारा कौनसा दिजीट फॉद दिजीट ठीक है अब उससी तरह एक और नेक्स्ट करते है ठीक है फाइवन्ड एडिफ ओर फाइवन्डेट सिक्स फाइवन्डट सिक्स 56540 ठीक है तो यहां पर देखो hon रट में कंपेर करूंगा फाइव ही नड़ कि एड में तो हंड़ पेस नहीं क mm southern can przepар cardiac pagar तो हैं पुछ फाले तक हैं यहां पर में क्या करूंगा यहां पर निकाल नहीं पाया थाक है यहां पर हम नीकनी पाय कौन सा बड़ा है कौन सा चोट टाइटीक है तो क्या करेंगे सेकण BE और टेंअ में जो है उसको compare करेंगे तो 584 में 10 प्लेस में है एट फाइब और शिक्स में 10 प्लेस में है जीरो 566 में 10 प्लेस में 6 540 में 10 प्लेस में 4 ठीक है तो यहां पर हम क्या कर सकते हैं बड़ा चोटा निकल पाएंगे तो 584 तो हमारा जिस जो आया फर्मेंट हो के 806 फोर आया तो एट सबसे बड़ा है तो अब उसका डिजिस कौन सा है 584 तो 584 हो जाएगा हमारा बड़ा डिजिट ठीक है उसी तरह अभी देखो से सेकेंड डिजिस कौन सा फर्मेंट आके आ रहा है तो शीक्स का जो डिजिट कौन सा है 566 566 हो जायगा सेकेंड डिजिट ठीक है अभी देखो थाड नमर पर कौन सा रहा है फोर तो 540 हो जायगा थाड डिजिट ठीक है उसी तरह सबसे लास्ट जो दीज़ होगा फाई 0 दिखा रहा है तो 506 हो जाएगा सबसे सथा जीजिट तो मेरा जो डिसेंडिंग अडर में फर्मेंट हो रहा है 584 उसके बाद 566 उसके बाद 540 उसके बाद 506 हो रहा है ठीक है अभी देखते हैं फाइब ठो डिसक कॉंपर करके ठीक है तो देखो यहां पर लिखा अगया 940 ठीक है 940 641 751 841 563 तो इसको क्या करेंगे 100 प्रेस में 940 में नाइन है 641 वहांड प्रेस में 6 है 751 में 100 प्रेस में 7 है एट अन्डर प्रेस में एट हैं और 563 में अगर मैं इसको कंपेर करूंगा ठीक है तो सबसे बड़ा कौन दिखा रहा है देखो 96785 में सबसे बड़ा है 9 तो 9 का जो फोर्मेट है सबसे बड़ा 940 तो पहले लिख दूंगा उसके बाद सेकेंड का जो है जो लिख दिया उसको इंटो मारतो जो हो गया अभी देखो सेकेंड का कौन सा दिख रहा है एट दिखा रहा है तो एट का जो डिजिट कौन सा है इट्हाटनेटट मौना तो chrome prim देखेंड सेवत है कौन सा है से ऑचा ह। टुवान टार्न ओंपर हो हो गया कि उसके तरह का दिका रहा है। 641 दिखा रहा है तो 641 हो जाएगा फॉर्थ डिजिस ठीक है अब फिफ्ट डिजिस कौन सा दिखा रहा है हमारा फिफ्ट डिजिस ये वाला तो 563 हो जाएगा हमारा तो इसको हम अगर एक्सेंडिंग अडर में लिखेंगे तो 940 841 751 641 563 होगा ठीक है तो अगर और एक दिखेंगे ठीक है और एक कंपेर करेंगे वह देगा है जो रहा है तो शिबसे बड़ा कौन हो रहा है देखो तो 999 990 पेले लिख दूँगा उसके बाद सेकंड डीज में कौन सा फर्मेंट हो रहा है 899 तो 899 थार्ड में कौन सा रहा है सेवेन तो सेवन का जो डीजिए कौन सा है 709 तो नहीं लिखूंगा ठीक है अभी 6 में कौन सा है देखो 699 तो 699 नहीं पर लिखूंगा अभी फिप दिश्त में कॊन रहा है 599 तो 599 क्या हो जाएगा महारा यहां पर दिजित है यहां पर लिखोंगा ठीक है आभी देखो यहां पर क्या हो रहा है क्या फर्मेट हो रहा है निकाल का आगिया देखा मेरा पिट्यार है डिसेंडिंग अडर में तो 919 599 699 799 और 899 मैं अगर लिखूंगा डिसेंडिंग अडर में तो क्या होगा 919 899 709 और यहां पर 699 और 599 होगा तो यह तो था बच्चो डिसेंडिंग अडर और असेंडिंग अडर स्मॉलर देन गेटर देन तो आज हम सिखे कैसे हम समॉलर देन लिख सकते हैं दो डिजिट को कंपेर करके गेटर देन डिजिट पास सकते हैं दो डिजिट को कंपेर करके उसका प्लेस बेलू को लेके ठीक है और प्लेस दो डिजिट को अगर हम ब लिख सकते हैं और कोई दिक्त नहीं होगा जैसे कि हम को प्लेस बेलो अगर पता है तो हम इजी ली कंपेर कर सकते हैं कोई भी डिजिट को और आसानी से हम लिख सकते हैं तो बच्चो आज के लिए इतना ही फिर मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में नेकलास के साथ तब तक ल